हाई, मैं केके सिंग आज मैं आपको एक ऐसा दुरलब विचार शेर करने जा रहा हूँ जो मैंने अब कैसे प्राप्त किया ये मुझसे मत पूछिएगा लेकिन भारत से बिलुप्त हो चुके उम का उच्चारण जिसको मैंने करके अपने अंदर काफी बदलाव पाया और काफी पाजिटिव अध्यात्मिक बदलाव मैंने पाया है मैं आप से शेर करना चाहता हूँ ताकि जो लोग इस पे विचार करें और इसको करें उनके जीवन में भी बदलाव हो जो हम ओम का उच्चारण करते हैं मैं तो ये नहीं कहता कि कौन सही कर रहा है क्या गलत कर रहा है लेकिन वास्तों में जो ओम का उच्चारण है वो बिलुप्थ हो गया है मैंने जो महसूस किया है वो ओम का उच्चारण ऐसे होना चाहिए जो की प्राणायाम का एक बहुत अभिन और महत्वकुन अंग है कैसे होना चाहिए जब हम ओम बोलते हैं तो ओम में सांस बाहर नहीं निकालना है ओम में सांस को अंदर प्रविष्ट करना है यानि अंदर सांस खीचना है और खीच के सांस को लोके रखना है ताकि पेट मठकी की तरह हो जाए जिसको कुम्भग कहते हैं अब देखे मैं ओम का उचारन कर रहा हूँ ओम का उचारन करते समय मुँ को गोल बना के सांस को अंदर खीचना है और सांस को कुछ देर अंदर रुक के रखना है ये सांस अंदर रुक के मुँ से प्रविष्ट होके अंदर रुक के और गोल बनाते हुए ये पीट होते हुए सिर से होते हुए नाक से निकलेगा नाक से निकलना चाहिए प्राया लोग नाक से सांस लेते हैं ओम कहते हैं ये मेरे विचार से तो ठीक नहीं है क्योंकि जो मैंने महसूस किया है उसमें ओम का उच्चारण के लिए सांस को मुँ के रास्ते अंदर खीचना है और नाक से निकालना है तभी पूरत ओमकार का आकार बनेगा ठीक इस तरह से देखें जैसे कि ये ओम का जो ओमकार बना है जो रूप है ये एक जीव की तरह है अगर हम ठीक ध्यान से इसको देखते हैं तो ये हमारा मुँ है यहां से सांस मैंने खीचा और ये होते हुए सिर होते हुए पेट होते हुए असिर के रास्ते होते हुए नाथ से बाहर निकल गया अगर आप वास्तों में देखेंगे तो सारे जीव संसार के चलने चलने वाले जीव जितने भी भ्रमण कर रहे हैं आप ध्यान से देखेंगे तो सभी ओम के आकार में ही आपको दिखाई देंगे बहुत से लोग ये कहते हैं कि ओम में एक यू आकार निकला होता है तो ये बड़ा उ का मात्रा है और लोग कहते हैं इस पे चंद्राकार है तो चंद्राकार ये श्यू जी की निशानी है शिव जी जो चंद्रधारण किये हुए मस्तस्थ पे प्रतेक्ष दो ही देवता हैं जो आखों से दिखाई देते हैं एक है सूर्य दूसरे हैं चंद्रमा तो ये ओंकार में इनहीं का ये प्रारूप है जो अंकी मात्रा का सांकेतिक चिन है चंद्राकार अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मुँ सास खेचने के लिए है ना को सास खेचने के आउशकता नहीं है आप इस पे विचार करिएगा और जीवन में बदलाव होगा तो इसमें कुछ कमेंट्स भी दीजिएगा धन्यवाद